दोस्तों, आज हम Rupert Brooke की पोइम द सोल्जर्स को डिस्कस करेंगे। यह एक patriotic poem है, यानी देशभक्ति कविता है। Rupert Brooke ने इस पोइम को First world war के टाइम 1914 में लिखा था। Rupert Brooke ने First world war के टाइम फाइव पोइम्स की एक सीरीज लिखी थी। ये सभी सोनेट ही थे। यह पोइम उन फाइव सोनेट्स में से लास्ट यानी फिफ्थ पोइम है। इन फाइव पोइम्स के टाइटल आप नोट करना चाहो तो नोट कर सकते हैं। ये है peace, safety, the dead, the dead, the soldiers. इनमें Rupert Brooke ने थर्ड और फोर्थ पोइम को सेम टाइटल दिया था। इस पोइम के द्वारा Rupert Brooke ने एक सोल्जर की अपनी मदरलैंड, अपनी मातृभूमि के प्रति देशभक्ति को दिखाया है। इसमें एक सोल्जर के माध्यम से पोइट कहता है कि एक सोल्जर जहाँ भी मरता है वह जगह इंग्लैंड की हो जाती है। इंग्लैंड की इसलिए हो जाती है क्योंकि इसमें सोल्जर को इंग्लैंड का दिखाया गया है और अपनी मदरलैंड यानी इंग्लैंड के प्रति देशभक्ति दर्शाता है। और पोइट खुद भी इंग्लैंड के ही थे, उन्होंने अपनी मदरलैंड इंग्लैंड के प्रति देशभक्ति और देश के प्रति प्रेम को दिखाया है। ये पोइम एक सोनेट है, इसलिए इसमें 14 लाइन्स है, लेकिन यह शेक्सपियरियन और पेट्रार्कन सोनेट दोनों का मिक्सअप है। वो कैसे समझते हैं। इस पोइम में आयम्बिक पेंटामीटर को काम में लिया गया है, जो कि शेक्सपियरियन और पेट्रार्कन सोनेट दोनों में सेम ही होता है। इसके अलावा यह पोइम पेट्रार्कन सोनेट के ऑक्टेव और सेस्टेट फॉर्मेट में है, यानी यह पोइम टू स्टेंजा में डिवाइडेड है। एट लाइंस का एक ऑक्टेव है और सिक्स लाइंस का एक सेस्टेट है। लेकिन इसके ऑक्टेव पार्ट की राइम स्कीम शेक्सपियरियन सोनेट की राइम स्कीम की तरह है, यानी इसके ऑक्टेव पार्ट की राइम स्कीम है A B A B C D C D, जो कि वास्तव में शेक्सपियरियन सोनेट के शुरुआती टू क्वार्टरेन की राइम स्कीम है। लेकिन इसमें शेक्सपियरियन सोनेट की तरह थ्री क्वार्टरेन और एक कपलेट वाला फॉर्मेट नहीं है, इसमें पेट्रार्कन सोनेट वाला ऑक्टेव सेस्टेट फॉर्मेट है। और इसके सेस्टेट पार्ट की राइम स्कीम है E F G E F G. इस प्रकार इस सोनेट की कंप्लीट राइम स्कीम होगी A B A B C D C D E F G E F G. तो दोस्तों, इस पोएम को शुरू करते हैं। ये है इस पोएम का ऑक्टेव पार्ट, यानी इस पोएम का पहला stanza. If I should die think only this of me. इस लाइन में पोइट कहता है कि यदि मैं मर जाता हूँ, यानी युद्ध में मेरी मृत्यु हो जाती है, तो मैं केवल यही चाहता हूँ कि लोग मुझे इस प्रकार से याद करें या लोग मेरे बारे में ये सोचें। Think only this of me का मतलब लोग मेरे बारे में केवल ये सोचें। That there some corner of a foreign field that is for ever England, कि जहाँ पर मेरी मृत्यु होगी, यानी जिस भी विदेशी ज़मीन पर मेरी मृत्यु होगी, वह जगह हमेशा हमेशा के लिए इंग्लैंड का एक हिस्सा बन जाएगी। पोइट मानता है कि यदि उसकी युद्ध में लड़ते लड़ते कभी विदेशी ज़मीन यानी इंग्लैंड के बाहर कहीं पर भी उसकी मृत्यु हो जाती है तो वह ज़मीन हमेशा के लिए इंग्लैंड का ही हिस्सा माना जाए। और यही वो चाहता है कि मेरे बारे में मेरी मृत्यु के बाद लोग यही विचार करें, इसी तरह उसे याद किया जाए कि वो इंग्लैंड में मरा है, जहाँ पर वो मरा है उसे अब इंग्लैंड का ही हिस्सा माना जाए। तो दोस्तों एक बात आपको क्लियर करना चाहूँगा कि poet Rupert Brooke first world war के टाइम में 1914 में ब्रिटिश आर्मी में शामिल हो गए थे। उसके दो महीने बाद उनकी ग्रीक टापू पर मृत्यु हो गई थी। इस प्रकार से वो खुद भी एक सैनिक ही थे। उनको war poet के नाम से भी जाना जाता है। आगे कहते हैं, there shall be in that rich earth a richer dust concealed. In lines में पोइट इस बात को क्लियर करता है कि जहां पर उसकी मृत्यु होगी वो किस प्रकार से इंग्लैंड का एक हिस्सा बन जाएगा। यहाँ पोइट कहता है वो ज़मीन जहाँ पर मेरी मृत्यु होगी या मेरी मृत्यु के बाद जिस विदेशी ज़मीन पर मुझे दफनाया जाएगा वो ज़मीन रिच हो जाएगी। और वो ज़मीन रिच क्यों हो जाएगी? क्योंकि उसमें ए रिचर डस्ट कंसील्ड, यानी उसमें एक रिच डस्ट कंसील हो जाएगी, यानी एक रिच डस्ट दफन हो जाएगी। कंसील का मतलब छिपाना, यानी उनको दफनाया जाना। यहाँ पोइट इन लाइंस के माध्यम से अपनी मृत्यु के बाद अपनी डेड बॉडी को इंग्लैंड की डस्ट यानी मिट्टी बताता है और वो भी उसे रिच डस्ट बताता है, यानी वह विदेशी ज़मीन जहां पर उसे दफनाया जाएगा वह उस देश की ज़मीन से ज़्यादा अपने देश की इंग्लैंड की मिट्टी यानी खुद की डेड बॉडी को ज़्यादा रिच मानता है। और आगे कहता है अ डस्ट हुम इंग्लैंड बोर, कि जिस मिट्टी को इंग्लैंड ने पैदा किया, बोर मीन्स पैदा करना, शेप्ड मेड अवेयर, और जहाँ पर उसे शेप मिली यानी जहाँ पर उसका पालन पोषण हुआ, जहाँ पर वो जागरूक हुआ, शेप का मतलब बड़ा होना, परवरिश होना उसकी, कि वहाँ पर उसकी परवरिश हुई, वहाँ पर वह पला बड़ा हुआ। Gave once her flowers to love, और इस इंग्लैंड की भूमि ने उसे प्रेम करने के लिए फूल दिए, अर्थात कि उसे इंग्लैंड के फूलों से प्यार था। हर वेज टू रोम, वह इंग्लैंड की भूमि ही थी जहाँ पर वह घूमा फिरा, वहाँ के मार्गों पर वह चला घूमा। रोम मीन्स घूमना फिरना, अर्थात वह इंग्लैंड की ज़मीन पर पैदा हुआ, यहीं वह बड़ा हुआ, यहीं पर उसका पालन पोषण हुआ, यहीं पर वह घूमा फिरा, इसी ज़मीन ने उसे प्रेम करने के लिए फूल दिए। A body of England's breathing English air, कि एक इंग्लैंड की बॉडी जिसने इंग्लैंड में ही अपना जीवन जिया, यानी उसने इंग्लैंड की भूमि पर ही श्वास लिया। ब्रीथिंग का मतलब श्वास लेना। Washed by the rivers blessed by suns of home, वह यहाँ की नदियों में नहाया और यहाँ के सूर्य से आशीर्वाद लिया। ब्लेस्ड मीन्स आशीर्वाद मिलना, अर्थात उसने इंग्लैंड की ज़मीन पर ही सूर्य का आनंद लिया, यही नदियों में नहाकर बड़ा हुआ। तो दोस्तों इसका पहला स्टेंजा पूरा हो चुका है, देखते हैं आगे। ये है इसका लास्ट स्टेंजा जो इस पोइम का सेस्टेड पार्ट है। इन लाइंस में पोइट एक बार पुनः कहता है कि लोग मेरी मृत्यु हो जाने पर किस प्रकार से विचार करें। तो शुरू करते हैं। And think this heart all evil sad away, कि जब मेरी मृत्यु हो जाए तो लोग ऐसे सोचें कि अब इस हार्ट से सारी बुराइयां चली गई है, सारी बुराइयां दूर हो गई है। सैड अवे का मतलब दूर हो जाना, एवल का मतलब बुराई। A pulse in the eternal mind no less gives somewhere back the thoughts by England given. और जब मेरी मृत्यु हो जाएगी, यानी युद्ध के मैदान में लड़ते लड़ते जब मेरी मृत्यु हो जाएगी, यहाँ a pulse in the eternal mind से मतलब है कि जब मेरी आत्मा या मेरे प्राण उस इटरनल माइंड में यानी हेवन में चले जाएंगे, तब मदरलैंड इंग्लैंड ने जो थॉट्स मुझे दिए हैं वो थॉट्स, वो विचार जीवंत हो जाएंगे और मैं उन थॉट्स, उन विचारों को हेवन में शांति से बैठकर याद करूंगा। यहाँ गिव बैक का मतलब उन थॉट्स का वापस यादों में आने से है, यानी वो थॉट्स वापस आ जाएंगे। पल्स का मतलब आत्मा या प्राण। हर साइट्स एंड साउंड्स, और मेरे देश के नज़ारे मेरे सामने लौट आएंगे। साइट्स एंड साउंड्स का मतलब नज़ारे, मतलब इंग्लैंड में रहकर पोइट ने जो एक्सपीरियंस किया था वो नज़ारे। Dreams happy as her day, और मेरे देश इंग्लैंड में बिताए खुशनुमा लम्हे मेरे सपनों में आएंगे। And laughter learnt of friends, और इंग्लैंड के मेरे मित्रों के साथ किया हंसी ठट्टा भी वापस लौट आएगा। मित्रों के साथ की हंसी मजाक की वो बातें वापस लौट आएंगी, वो हंसी मजाक मुझे याद आएगी। And gentleness in hearts at peace under an English heaven, और मेरी मृत्यु के बाद जब मैं हेवन में आऊँगा तो इंग्लैंड की जेंटलनेस भी वापस लौट आएगी। पोइट मानता है कि इंग्लैंड के लोगों में, उनके हार्ट्स में जेंटलनेस पाई जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.